नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आप ही के चैनल में। आज था थर्सडे, मार्केट जो है थोड़ा सा साइडवेज टू पॉजिटिव भी रहा एंड मार्केट बंद होते होते साइडवेज टू कहते कह सकते हैं आप नेगेटिव भी रहा। ठीक है, अब कल है फ्राइडे, कल मार्केट कहाँ क्या काम काज करेगा, नाइन्थ ऑफ अगस्त कल की डेट है, ठीक है, और दिन है फ्राइडे का। तो कल हम मार्केट से क्या एंटिसिपेट कर सकते हैं, मार्केट किस प्रकार से चल सकता है। वैसे तो मैं टेलीग्राम पे सब कुछ आपके साथ शेयर कर चुका हूँ और उस व्यू का जो लॉजिक है, क्या कारण है, ठीक है, वो हम अभी जानेंगे। Market views negative for tomorrow जो मैंने शेयर किया है टेक्निकल बेसिस पे, और नीचे कहाँ तक उम्मीद है हमें देखने को, वो एक बार देखते हैं। तो एनालिसिस शुरू करने से पहले दोस्तों एक दो चीज़ें, व्यू में कोई बदलाव नहीं है, व्यू अभी भी मेरा सेल ऑन राइज है मार्केट को लेके, ठीक है। nifty का मैं एक बार चार्ट खोल लेता हूँ, ये रहा nifty, और ये एंड एटलीस्ट मैं मार्केट को एंटिसिपेट कर रहा हूँ 23,800 तक, ठीक है, एटलीस्ट। इसके बाद आ, किस प्रकार से मार्केट पैन आउट होता है, किस प्रकार से सीन सिनेरियो बनते हैं, ठीक है, वो उसके बाद देखेंगे। फिलहाल जिस प्रकार से मार्केट चल रहा है, जिस प्रकार से सीन सिनेरियो प्राइस एक्शन रहा है, तेईस आठ सौ तक मार्केट एक बार को दिखता है कि वो आएगा, ठीक है। तो व्यू यही है। नाउ ट्रेड प्लान क्या रहेगा और पीछे लॉजिक क्या है, वो सब डिस्कस करने से पहले दोस्तों एक बार Disclaimer देखिए भाई, सेबी की सारी गाइडलाइन फॉलो करना बहुत ज़रूरी है, वो जो मैं करता हूँ, ठीक है। कोई बाय सेल रिकमेंडेशन इस वीडियो में मैं किसी को नहीं दे रहा, और ये वीडियो सिर्फ और सिर्फ लर्निंग और एजुकेशनल पर्पस से है, आपके लिए यूज़फुल है तो देखिए, आपके लिए मेरी वीडियो यूज़फुल नहीं है, प्लीज़ अवॉइड करिए, ठीक है। कोई बाय सेल रिकमेंडेशन किसी को भी नहीं दी जा रही है, प्रॉफिट एंड लॉस की जिम्मेवारी मैं, मेरा चैनल कहीं से भी किसी की भी नहीं लेता है, ठीक है। चलिए मार्केट को समझने के लिए एक बार हम चलते हैं थर्टी मिनट टाइम फ्रेम पे या पंद्रह मिनट पे कर लेते हैं, थोड़ा सा और डीपली समझते हैं। देखिए कल एक अच्छी खासी तेजी हुई थी, है ना, मार्केट एक बार गया था, तो ये हाई जो यहाँ से इसने लगाया था, ये वाला 24,330 के आसपास का हाई था। नियम कायदे से ये वाला हाई आज ब्रेक होना चाहिए था। क्यों? ये नहीं कि इसने हाई लगाया, ये कि ये जो ये जो ओपन हुआ ना, इस गैप को इसने पूरे दिन सस्टेन रखा, ठीक है, इस गैप को इसने पूरे दिन सस्टेन रखा। तो मार्केट ने क्या किया आज, ठीक है, हल्का फुल्का नीचे करके ये हाई ब्रेक किया। आप अगर देखेंगे आज की कैंडल ने कल का हाई ब्रेक किया है, ठीक है, ये देखिए कल का हाई है, इधर देखेगा आपको, इधर इधर देखिएगा 24,337, इस कैंडल का हाई 24,337, और आज का हाई है मेरे ख्याल में 24,338.95। इधर ये देखिए एक पॉइंट से ये जो मार्केट ऊपर गया वो सिर्फ कल का हाई ब्रेक करने के लिए गया था।
24,338.95, ये आज का हाई है, ठीक है। जैसे ही उसने काटा और फिर उसने जब नीचे की तरफ गिरावट दी तो ये देखिए, ये काटने के बाद ही झम झमाझम झम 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 नीचे की तरफ वो आ गया और लास्ट में गिरते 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 24,100 के लेवल को भी उसने ब्रेक कर दिया, ठीक है। अब यहाँ अगर आप ध्यान से देखें, ठीक है, नीचे की तरफ एक पैटर्न डेवलप हो रहा है, ये इसका तो बन रहा है रेजिस्टेंस इस वाले जोन का, और ये जोन निकल के आ रहा है जो पहले सपोर्ट था 300 से लेके 350। अब 1 2 3 4 5, भाई 5 बार ट्राई कर चुका है मार्केट लास्ट 4 डे में, लास्ट 4 डेज में 5 बार मार्केट ट्राई कर चुका है इस रेंज पे जाके ब्रेक करने के लिए, ठीक है। और कर होता क्या था, पहले इसको सपोर्ट लेके ऊपर ऊपर की तरफ आ जाता था, ध्यान से देखिएगा, ठीक है। यहाँ पे कहीं पे बार बार ऊपर, ठीक है, नीचे भी गया है ऊपर, नीचे गया है ऊपर, फिर नीचे खुला है फिर ऊपर, ठीक है, क्योंकि मार्केट ऊपर से नीचे आ रहा था। अभी क्या है, मार्केट ने ट्राई किया है, फिर नीचे से ऊपर, फिर नीचे, फिर नीचे से ऊपर, फिर नीचे, फिर नीचे से ऊपर, फिर नीचे आज, ठीक है। तो ये जो है ये सेम उसी प्रकार से काम कर रहा है, इसका नेचर वही है जो यहाँ पे था, ठीक है। ऊपर वालों को भाई सपोर्ट दे रहा था, नीचे वालों को भी रेजिस्टेंस दे रहा है, ठीक है। तो मार्केट की जो तेजी है, मार्केट अगर तेज होना है तो भाई ये जो, जो ये जो रेड कलर का जोन मैंने तैयार कर रखा है, मतलब आपके सामने जो लगा रखा है, अब मोटा मोटा इसको निकाल के आप लिख लीजिए। मैं आप, अब तक आपसे एक लेवल डिस्कस कर रहा था 24,530, ठीक है। अब कल है फ्राइडे, अब ये लेवल में और नीचे लेके आ रहा हूँ 24,400, 24,400, ठीक है। इस लेवल के ऊपर ही तेजी है जब तक ये लेवल ना क्रॉस हो, ठीक है। मार्केट सेल ऑन राइज है, सेल ऑन राइज है मार्केट, ठीक है। ये, ये पैटर्न इसमें डेवलप हो रहा है, ये आप ड्रॉ कर सकते हैं। चलिए हम ड्रॉ भी करते हैं ताकि थोड़ा सा प्रिसाइजली निकाल पाएँ कि कल हमें कहाँ ध्यान देना है।
और इसका कलर हम कर लेते हैं येलो, ठीक है। बाउंड्री कर लेते हैं थोड़ी सी डार्क, उसका कलर कर लेते हैं ब्लैक। ठीक, तो ये अब आप देखिए जरा इधर इन वाले जोन पे नज़र डालिएगा, ये ये ठीक है, रेजिस्टेंस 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 रेजिस्टेंस, और इधर देखिए आप सपोर्ट सपोर्ट सपोर्ट। तो अब ये इसके ऊपर तोड़ के निकले तो भाई सिंपल सी बात है, तेजी है। कहाँ तक? ये वाला गैप फिल करने तक, चौबीस सात सौ आठ सौ तक आपको nifty दिखाएगा, ठीक है। दूसरी चीज, अगर ये नीचे की तरफ तोड़ता है, जो कि मुझे लगता है कि नीचे की तरफ ब्रेक करेगा, है ना, तो भाई पहला ही टारगेट ये है twenty four thousand, twenty three thousand nine hundred, first target, यहाँ से 200 पॉइंट के लगभग नीचे अगर ये ब्रेक करता, और वही सिनेरियो इसमें डेवलप होते हुए दिख रहे हैं भाई, ठीक है दोस्तों। अब ये लगा हुआ है हमारे सामने 15 मिनट का चार्ट, इसको 30 मिनट में लगा के एक बार हम आरएसआई को और देख लेते हैं, आरएसआई क्या कहानी कह रही है। वो थोड़ी सी कूल ऑफ होने के बाद आज क्या हुआ है उसमें, सही है, सही है, सही है। आरएसआई तो वीकनेस शो कर रही है अगर पिछले दो दिन का देखा जाए तो। एक बार को मनी फ्लो भी देख लेते हैं, ये भी क्लियर वीकनेस शो कर रहा है, तो मार्केट के नीचे जाने के चांसेस अच्छे खासे हैं, ठीक है। नाउ चौबीस एक सौ है तो मैं तो सिंपल मतलब चलते चलते मार्केट में आपके साथ चीज़ें शेयर की है। मेरे हिसाब से कल अगर पर्टिकुलर सिर्फ फ्राइडे को आप देखें, सिर्फ कल कल के लिए फ्राइडे 9 तारीख, आप नोट कर लीजिए जो पूरा जो मैंने अभी बकवास करी है जो अब तक, उसका निचोड़ क्या है, ठीक है। अब तक तो एनालिसिस व्यू जो भी चल रहा है वो, नाउ ट्रेड, ट्रेड प्लान, ठीक है, फॉर टुमारो ओनली, ठीक है। nifty को 24,200 ये लेवल नहीं क्रॉस करना है, ठीक है, ये लेवल के नीचे रहना चाहिए। बी ऑन सेल साइड, आपका पहला टारगेट है ये वाला लो, दूसरा टारगेट है ये वाला लो। अब ये निकलते क्या हैं, क्या क्या नंबर हैं, ये दो नंबर जो हैं ये एक बार देख लेता हूँ मैं, क्या ये नंबर निकल के आ रहे हैं। एक तो ये निकल के आ रहा है जी तेईस नौ सौ सत्तर, ठीक है जी, और दूसरा निकल के आ रहा है जी आपका ये वाला लो, अरे कहाँ क्लिक हो गया, तेईस नौ सौ बीस के आसपास, नौ सौ बीस, नौ सौ तीस। तो ये मेरे को लगता है अचीव होना चाहिए कल की डेट में, ठीक है। ये इस जोन में एक बार nifty आना चाहिए। कंडीशन अप्लाई, कल के दिन nifty इस लेवल के ऊपर नहीं ट्रेड करना चाहिए और हम nifty को तेईस नौ सौ सत्तर से लेके तेईस नौ सौ बीस के बीच में देखेंगे। ये है मेरा मोटा मोटा व्यू सिर्फ और सिर्फ कल के लिए। अच्छा लगा हो, समझ में आया हो, क्लियरिटी अगर दिख रही हो तो लाइक का बटन जरूर दबाइएगा, ठीक है। तो अब चलते हैं BankNifty पे, जो कि मुझे यहाँ से सरेंडर करता हुआ दिख रहा है, ठीक है। अब मुझे इसमें अच्छी खासी गिरावट नज़र आ रही है। आ, भले ही इसमें ग्रीन कैंडल बनी हो, nifty में तो रेड बनी है, पर अब ये जरा हो गया है इस, इसका ना, इसने तेजी करनी थी तो अब तक कर लेनी थी। चार दिन हो गए, चार दिन हो गए ना, ये कितने दिन हो गए, one two three four one two, हाँ चार दिन हो गए, ये जरा देखिए आप, ठीक है। ये और नीचे से ये, ठीक है। अब उम्मीद थी कि ये एक बार को ये अटेम्प्ट ले सकता है 51,200 का, ठीक है, एक उम्मीद थी। अब, अब मुझे ये नहीं लगता, हालांकि मार्केट है भाई, देखिए मार्केट है, मार्केट में कुछ भी हो सकता है। ये यहाँ से आप ड्रॉ करेंगे तो ये जिधर का तरफ तोड़ेगा भाई, ये उधर की तरफ भाग जाएगा, ठीक है। ये पूरा इसमें है। अब ये जिधर की तरफ निकलेगा इसका टारगेट क्या बनेगा वो देखिए आप। ये जो ब्रेथ है ना पूरी 50, ये नंबर है आपका 50,800, ठीक है। और ये निकल के आ रहा है आपका 49,800, मोटा मोटा हजार पॉइंट का मूव रेडी है BankNifty में विद इन नेक्स्ट 3 डेज, ठीक है। अब कहां पर है nifty? 50,100 के आसपास है, तो आप उसको मोटा मोटा 50,000 मान के चलिए, मोटा मोटा 50,000 मान के। ट्यूसडे तक, ट्यूसडे तक या तो स्क्रीन पे 49,000 आ जाएगा या स्क्रीन पे 51,000 आ जाएगा, ठीक है। 50,000 के नीचे रहे, मतलब 49,900 के नीचे रहे तो आप सेल करिए अब कल से, क्योंकि अब तक तो ये रेंज में था, सपोर्ट देता रहा, पर कल अगर ये 49,900 के नीचे जाता है तो ये इस ट्रायंगल के बाहर निकल के ट्रेड करेगा, जिसमें हम ये एंटिसिपेट कर सकते हैं, ठीक है। तो 49,900 बिलो दिस ठोको ठोको, ओनली ठोको, ओनली ठोको, 49,900 बिलो, ओनली ठोको ठोको ठोको, ठीक है। ऊपर जो इसने आज हाई लगाया है वो बड़ा इंपॉर्टेंट हो जाता है, जो इसने आज हाई लगाया है या ये, ये नंबर, ये नंबर है आपका फिफ्टी थाउजेंड। आज का हाई क्या है यार, कैंडल खोल के देख लेते हैं ना, 50,435। तो 50,000, अ, क्या कहते हैं, हाँ ठीक है, 50,450, थोड़ा सा ये ऊपर की तरफ लेना ही पड़ेगा आपको, इस नंबर के ऊपर ही तेजी है दोस्तों, ठीक है। ये थोड़ा सा ऊपर निकल के आ रहा है भाई, नीचे की तरफ टूटता है तो मैंने आपके साथ शेयर कर दिया है, इट इज़ 49,900, ठीक है। कैप्चर कीजिए, थोड़े से जो हज़ार पॉइंट का मूव है इसमें से आपको 200-300 पॉइंट छोड़ने पड़ेंगे, कैप्चर कीजिए, ठीक है। जहाँ से भी 49,900 की तरफ से टूटता है 100-150 पॉइंट ऐसे लगा लीजिए, 50,040 या 50,070 जो आपको ठीक लगे वो ऐसे लगाइए। 50,450 के ऊपर निकल के ट्रेड करने लग जाता है तो 50,320 के आसपास आपका एसएल हो जाना चाहिए, और मुझे लगता है ये अच्छा खासा मूव आपको दे देगा, ठीक है। अच्छा खासा मूव आपको BANKNIFTY जो है दे देगा। एक बार इस पे भी हमारा सही वगैरह की स्टडी जो है करके देख लेते हैं, ठीक है। आवरली चार्ट पे लगा के देखते हैं, नॉर्मली है दोस्तों, यहाँ तो कोई ख़ास इंडिकेशन है नहीं, ठीक है। एज सपोर्टिव खड़ी हुई है। एक बार मनी फ्लो भी देख लिया जाए इस पे। हम्म, ये स्ट्रॉन्ग है भाई, मनी फ्लो स्ट्रॉन्ग है BANKNIFTY का। चलिए ये है दोस्तों मार्केट फिलहाल। BANKNIFTY थोड़ा सा स्टेबल खड़ा हुआ लग रहा है, है ना, पर इसके पास मौका था यार, इसके पास 4 दिन का मौका था, इसने एक अपसाइड देनी थी। ये गैप अब तक ये मेंटेन करके रखा है ना, ये बड़ा नेगेटिव चीज़ है, क्योंकि गैप अभी भी खड़ा हुआ है, ठीक है, 4 दिन। तो इसमें ये अब बियरिशनेस का ही पहला साइन है।
ये आप चार दिन हो गए गैप डाउन हुआ था, उसको अब तक नहीं भर पाया, ठीक है। तो ये नीचे की तरफ मुझे लगता है forty nine thousand five hundred then forty nine thousand two hundred, ये दो नंबर तो इसको बहुत जल्द दिखाने हैं, बहुत जल्द दिखा देगा ये, ठीक है, दिखा देगा जल्द। लेवल टू वॉच 49,900। चलो दोस्तों, उम्मीद है आपको एनालिसिस पसंद आया होगा। लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और ये है nifty BankNifty, ठीक है। कल है फ्राइडे, शुक्रवार का दिन है और व्यू तो मेरा नेगेटिव निकल के आ रहा है एनालिसिस स्टडी के हिसाब से। लेवल मैंने आपके साथ शेयर कर दिए हैं, मैं लास्ट में फिर बता दूं, व्यू एनालिसिस अपनी जगह है, ट्रेडर ट्रेडिंग करना अपनी जगह है, ठीक है। तो उसके लिए जो नंबर है कल के लिए पर्टिकुलरली वो है ये, ठीक है, जिसके नीचे है तो सेल साइड बैठे रहिए, ऊपर रहेगा I will update my view. And bank Nifty 49,900 below this, ठीक है, फिर सेल साइड आपने पकड़नी है ना। चलिए, thank you very much. Video अच्छी लगी हो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.